हेलो ऑल डिफेंस एस्पिरेंट्स, आप सभी का स्वागत है Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। और आज जिस मुद्दे पर हम डिस्कशन करने के लिए आए हैं वो है sainik school का एग्ज़ाम होने के बाद, पेपर के सॉल्यूशन देने के बाद बच्चों के बीच सबसे ज़्यादा इस बात की उहापोह की स्थिति है। इतना ज़्यादा बच्चे सवाल पूछ रहे हैं कि what will be the cut off of this year Sainik school examination. तो इस जनवरी में जो sainik school का एग्ज़ाम हुआ है for class six and for class ninth, उसके लिए कट ऑफ की क्या प्रिडिक्शन होगी वो आप लोगों के सवाल हैं, इसलिए आपके लिए हम एक वीडियो लेकर के आए हैं। सबसे पहले देखो, आ, sainik school के एग्ज़ाम को आप सब इस तरीके से समझिए कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, एग्ज़ाम में कितने कैंडिडेट्स ने हिस्सा लिया है, और साथ ही साथ sainik school में जो वैकेंसीज़ हैं, अलग-अलग sainik school में अलग-अलग वैकेंसीज़ हैं, उन सबको हमने ध्यान में रखना होता है while we are discussing about the cut off. तो आप लोगों को यानी कि बच्चों को सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि there are some questions which you have to put in your mind while understanding the cut off. So there are some questions. पहला सवाल तो ये है कि जो एग्ज़ाम है उसका पैटर्न क्या है। अब आप कहेंगे सर पैटर्न तो हमें पता है, हमने एग्ज़ाम दे दिया है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आपके एग्ज़ाम के पैटर्न में एक चीज़ निहित होती है, वो है क्वालिफाइंग मार्क्स। जब आप क्वालिफाइंग मार्क्स से आगे बढ़ जाते हैं और उसमें भी कुछ पेचीदगी है, जब आप इस हर्डल को पार कर जाते हैं तब आप कट ऑफ की चिंता कर सकते हैं। <laughs> If you don't qualify then there is no question of discussing cut off with anyone. तो पहली चीज़ है आपको एग्जाम पैटर्न और उसमें मौजूद कट ऑफ के बारे में पता होना चाहिए। The second thing is the number of candidates. कितने थे इस बार कैंडिडेट्स जिन्होंने एग्ज़ाम फॉर्म भरा था और कितने थे कैंडिडेट्स जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था। The third thing which is inter related with this number of candidates के साथ जोड़ करके हमें यह समझना होता है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी। नंबर ऑफ वैकेंसीज हर एक sainik school की अपनी अपनी रहती है। इन दोनों चीज़ों का मूल्यांकन हमने खुद किया है और उसके बाद हम आपको चीज़ों को बताएंगे। लेकिन कट ऑफ के डिस्कशन से पहले हमने आपको कुछ खास सवालों के जवाब देने की कोशिश की है, या फिर आपके मन में जो सवाल हैं उन सवालों को आपने यहाँ पर खंगालना है और तब जाके आप कट ऑफ का प्रिडिक्शन करेंगे। अभी आगे बताता हूँ why we are discussing about number of candidates, why we are discussing about number of vacancies. और इसके बाद जो अगला सवाल आता है वो है आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, because there are different different number of seats, different different minimum marks, या फिर एक कट ऑफ जो बनती है वो कैटेगरी वाइज भी बनती है। इसमें कैटेगरीज बेसिकली हैं जनरल कैटेगरी या जिसे आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी कहें तो ज़्यादा बेटर होगा।
दूसरा इसमें डिफेंस बनता है, फिर इसमें S C, S Ts and O B C, इस तरीके से अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग कट ऑफ आपको देखने को मिलते हैं। Based on all these questions, जब इन सब, सारे सवालों का हमने आपको जवाब ढूंढने की कोशिश की है, हमने आपको तब जा कर के कट ऑफ का एक रुझान आपके सामने रखने के यहाँ पर कोशिश की है। एग्ज़ाम पैटर्न में क्वालिफाइंग मार्क्स सबसे पहले पता कीजिए और अपने अपने अगर आप क्लास सिक्स्थ में हैं या क्लास नाइन्थ में हैं, उन दोनों ही जिस भी क्लास के लिए आपने एग्ज़ाम दिया उन दोनों ही क्वेश्चन पेपर्स को देखिए, अपने रिस्पॉन्सेज को पता कीजिए और अगर आपके मार्क्स क्वालिफाइंग मार्क्स से ज़्यादा आ रहे हैं तब इस वीडियो को आगे बढ़ाइए और उसके लिए आपको पेपर के सॉल्यूशंस देखने चाहिए जो कि Defence Officers Academy की इस यूट्यूब चैनल पे भी अवेलेबल हैं। उसके बाद जब आप इस फर्स्ट हर्डल को पार कर जाते हैं तो अब based on the number of candidates those who are appearing in the examination, whether it is for the class sixth और क्लास नाइन्थ, और based on the number of vacancies in different Sainik schools, हमने एक ओवरऑल कट ऑफ आपके लिए बना करके रखी है, आपको एक आइडिया देने के लिए कि अगर आप इस लिमिट तक पहुंच चुके हैं तो इसी में ऊपर नीचे फ्लक्चुएशन होंगे और आप उम्मीद कर सकते हैं कि आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। ये हर जो नंबर ऑफ कट ऑफ से रिलेटेड जानकारी है वो अलग अलग स्कूल्स के लिए फिर अलग अलग बदलती है और वहाँ पर ई काउंसलिंग वाला जो मैटर है वो भी सामने आता है। तो कट ऑफ को समझने के लिए चलिए सबसे पहले अब हम बात करते हैं किस चीज़ की, तो हम बात करते हैं एग्ज़ाम के पैटर्न की। ठीक है, तो एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, सिंपली आपको चलो क्लास सिक्स्थ की तरफ पहले ले चलते हैं। तो क्लास सिक्स्थ में एग्ज़ाम का कैसा पैटर्न रहता है? क्लास सिक्स में बेटा मैथमेटिक्स आपसे पूछी जाती है, क्लास सिक्स्थ में आपसे पूछी जाती है जनरल इंटेलिजेंस, क्लास सिक्स में आपसे इंग्लिश का एक पेपर पूछा, इंग्लिश के कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और क्लास सिक्स में आपसे पूछा जाता है जनरल नॉलेज जिसे जीके कहते हैं। ये हैं अलग अलग सेगमेंट्स या सब्जेक्ट्स जिनमें आपसे कुछ सवाल पूछे जाते हैं। अब जो मैथ्स का पेपर होता है उसमें टोटल आपको 50 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं और उसके बाद आपको 25 इंटेलिजेंस या रीजनिंग जिसे हम कहते हैं उसमें देखने को मिलते हैं, 25 आपको देखने को मिलते हैं इंग्लिश में और 25 मार्क्स आपको देखने को मिलते हैं जीके के सेक्शन में। तो जो मैथ्स का पोर्शन है उसका थोड़ा वेटेज ज़्यादा है। मैथ्स के पोर्शन में तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, जबकि इंटेलिजेंस, इंग्लिश और जीके इन सभी में आपको इन ईच टू मार्क्स का एक क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो बेस्ड ऑन this अगर 50 क्वेश्चन है और 3 मार्क्स का ईच क्वेश्चन है तो मैथमेटिक्स में आपको 150 मार्क्स का पेपर देना होता है और बाकी के सभी सब्जेक्ट्स में आपको 50, 50 और 50 इन मार्क्स का पेपर देना होता है। अब मैं ये आपको क्यों बता रहा हूँ, आप तो पेपर दे चुके हैं और आपको पता होना चाहिए था ये तो पहले से ही, लेकिन मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि क्वालिफाइंग मार्क्स की यहाँ पर हमने बात करनी है। तो first let's get for class six, क्या होते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स। क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए दो तरीके की चीज़ों को अपने ध्यान रखना है। The minimum marks you need to qualify. अब आपने पेपर दे दिया है, पेपर मिलाई है और इतने मिनिमम मार्क्स आपके आने चाहिए। तो इसमें ईच सब्जेक्ट में you need to get at least 25% marks, यानी कि हर एक सब्जेक्ट में कम से कम 25% मार्क्स आपके आने चाहिए। यहाँ पर देखिए, जैसे मैथ्स में आपने 150 मार्क्स का मैथ्स का पेपर किया है तो क्वालिफाई करने के लिए आपको उसका 25% निकालना होगा। Okay, so this will come as 37.5 marks आपको एटलीस्ट चाहिए मिनिमम, तब जाके आप मैथ्स में क्वालिफाई हुए हैं। इसी तरीके से आपने इंटेलिजेंस में 25% सिक्योर करना है आउट ऑफ 50 मार्क्स, जो कि लगभग आपका बन जाता है 50 मार्क्स का अगर एक पेपर है और उसमें आपको 25% एटलीस्ट चाहिए तो ये बनेगा 12.5 के आसपास। हम्म 12.5 इन ईच सब्जेक्ट। तो ये, ये और ये तीनों में 12.5 आपको अलग से लाने हैं बेटा, और यहाँ पर आपको लेकर के आने हैं एटलीस्ट 37.5 मार्क्स, जो कि टोटल का 25% है। So this is sectional cut off. हर एक सेक्शन ऑफ सब्जेक्ट में आपको इतने मिनिमम मार्क्स लाने हैं। लेकिन क्या इतने मिनिमम मार्क्स लाने के बाद आपको क्वालिफाई होने दिया जाएगा? तो बिल्कुल नहीं। एग्रीगेट मार्क्स में आपको ये सबको अगर हम ऐड करते हैं तो ये टोटल बनता है 37.5 एंड 12, 24, 36, 37, 37.5। तो 37.5 plus 37.5 it will become 75 marks. तो इस हिसाब से अगर आप सारे सब्जेक्ट में क्वालिफाई कर चुके हैं तो आपके 75 मार्क्स आने चाहिए अगर आप मिनिमम क्वालिफिकेशन को पूरा करते हैं तो। मगर एग्रीगेट में टोटल में आपके सिर्फ 75 आके कहानी नहीं चलेगी, ये तो एक मिनिमम क्वालिफिकेशन थी। एग्रीगेट में आपको लाने होंगे टोटल का 40%। तो टोटल 150, 50, 50, 50 इन सब का टोटल बनता है 300 मार्क्स फॉर क्लास सिक्स्थ।
300 मार्क्स के आपको एटलीस्ट 40% लेकर के आने हैं। सो 300 का आपको 40% निकालना होगा, which will come as 120। तो टोटल आपको मिनिमम 120 नंबर लेकर के आने हैं और हर एक सेक्शन में, जैसे मैथ्स में कम से कम 37.5 तो लाने ही हैं, उसी तरीके से इनमें कम से कम इतने लाने ही हैं। इन सब के बावजूद आप इनमें कम से कम, सब में कम से कम नंबर लेकर के टोटल 75 मार्क्स लेकर के आ रहे हैं तो आप क्वालिफाई नहीं करेंगे। टोटल में आपको ये minimum criteria for each subject रखा है। देखो ये इसलिए भी रखा है कि मान लो मैथ्स में कोई 37.5 ले आया और इंटेलिजेंस में वो 50 में से 40 ले आया, ठीक है, इंग्लिश में भी इसी तरीके से वो 40 ले आया और जीके में वो इस एक प्रकार से कहो कि ज़ीरो ले आया मान लो, या फिर 12.5 के बजाय सिर्फ 10 मार्क्स लेकर के आया, तो ओवरऑल उसने कितने मार्क्स गेन कर लिए? 37.5 के थ्रू वो मैथ्स में क्वालिफाई हो गया, 40 40 में ये ऑलरेडी क्वालिफाइड है लेकिन जीके में क्वालिफाई नहीं है, लेकिन इसके नंबर देखो कितने आ रहे हैं, 40 40 80 90 100 120, 107.5 प्लस 117.5 जो कि 75 से ज़्यादा है, मगर ओवरऑल इसके मार्क्स कितने आए 117.5, जो कि एग्रीगेट मार्क्स से जो कि होने चाहिए एटलीस्ट 120 मार्क्स, उससे कम है, तो ये क्वालिफाई नहीं करेगा because ये एक सब्जेक्ट में देखिए वैसे भी क्वालिफाई नहीं किया हुआ था। कहने का मतलब यह है कि हर एक सब्जेक्ट में आपको कम से कम कुछ मार्क्स लाने हैं, लेकिन सिर्फ उतने मार्क्स लाके काम नहीं चलेगा। ओवरऑल क्योंकि आपको ज़्यादा मार्क्स लाने हैं इसलिए आपको हर एक सब्जेक्ट में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाने हैं। ये एक क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है जिसके तहत अगर आप सिक्स्थ क्लास के बच्चे हैं और आपने 120 मार्क्स तक गेन कर लिए हैं एग्रीगेट में और ईच सब्जेक्ट में 37.5, 12.5, 12.5 और 12.5 से बहुत आगे बढ़ चुके हैं, तब आप कट ऑफ की बात कीजिए, तब आपका आगे की कहानी होगी। तो इस तरीके से पहला हर्डल तो हमने किया क्लियर। और यहाँ पर देखिए एक और ख़ास बात हमने ध्यान में रखनी होगी, that no minimum marks, ये जो sainik school की वेबसाइट है वहीं से लिखा हुआ है और वहीं का स्टेटमेंट है, no minimum marks prescribed for candidates belongs to या belonging to SC and ST categories. इसमें schedule caste and schedule tribe category से आने वाले बच्चों के लिए कोई मिनिमम, जैसा मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले पीछे बताया था, ऐसा मिनिमम मार्क्स गेन करने का कोई क्राइटेरिया नहीं है। उनके अपनी कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनमें जो सबसे ज़्यादा मार्क्स लेके आएगा वो मेरिट में सबसे आगे होगा और उसके हिसाब से धीरे धीरे उनकी मेरिट बनती जाएगी अकॉर्डिंग टू their marks. वो भले ही कितने भी मार्क्स लेकर के आए, उन्हें मिनिमम मार्क्स की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये भी ये बात आपने ध्यान में रखनी है। S C S T community के लिए ऐसा कुछ नहीं है। अगली चीज़ ये है कि मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी।
तो बेटा मेरिट लिस्ट के लिए दो क्राइटेरिया, एक तो स्कूल वाइज बनती है, यानी कि हर एक स्कूल की अपनी मेरिट लिस्ट बनेगी, सैनिक स्कूलों की संख्या जितनी भी है उन सब की अपनी अपनी मेरिट लिस्ट बनेगी। और एक दूसरी बात यह है ओवरऑल आपकी कैटेगरी वाइज भी मेरिट लिस्ट बनेगी, यानी कि हर एक स्कूल में हर एक कैटेगरी के लिए नंबर ऑफ सीट्स वैकेट होंगी और इन नंबर ऑफ सीट्स के हिसाब से मान लीजिए एक्स स्कूल में ten seats are vacant for unreserved category and Y school में 25 seats are vacant for unreserved category, तो यहाँ पर सिर्फ 10 ही अनरिजर्व्ड कैटेगरी के बच्चे जा सकते हैं और यहाँ पर 25 बच्चे एडमिशन ले सकते हैं अनरिजर्व्ड कैटेगरी के। इस लिहाज से यहाँ की कट ऑफ जहाँ पर कम सीटें हैं हो सकता है ज़्यादा जाए, और यहाँ की कट ऑफ जहाँ पर ज़्यादा सीटें हैं वहाँ पर कंपैरेटिवली टू एक्स कम कट ऑफ जाए। तो स्कूल वाइज कट ऑफ जाती है, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट स्कूल के लिए आपकी डिफरेंट डिफरेंट कट ऑफ रहती है। और उसके बाद वहाँ पर कैटेगरी वाइज भी आपको देखना होगा कि मेरी कैटेगरी में कितनी सीटें किस स्कूल में अवेलेबल हैं और इस लिहाज से आपको उस स्कूल में एडमिशन मिल सकता है। ओके, तो ये बातें ध्यान में रखनी होती हैं। और इसके साथ साथ स्कूल वाइज और कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट तो बनती ही है, उसके अलावा जो आपकी कट ऑफ निर्धारित होती है उस कट ऑफ में बॉयज़ और गर्ल्स इनकी भी अलग अलग कट ऑफ बनती है, यानी कि लड़कों की अलग और लड़कियों की अलग। साथ ही साथ होम स्टेट वालों की और अदर स्टेट वालों की भी अलग अलग कट ऑफ रहती है। मतलब मान लीजिए कि कोई एक बॉय या कोई भी गर्ल अपने ही होम स्टेट में जहां उसने एग्जाम दिया है या जहां का वो रहने वाला है या रहने वाली है, उसी स्टेट में अगर कोई sainik school मौजूद है और वो उसी sainik school में एडमिशन लेना चाहता है तो उसको अपने होम स्टेट में जितने भी एडमिशन हो रहे हैं उनसे फाइट करना पड़ेगा, उनकी कट ऑफ में आगे आने की कोशिश करनी पड़ेगी या उनकी कट ऑफ के पार जाना पड़ेगा। और अगर कोई बच्चा एक स्टेट में रहते हुए किसी दूसरे स्टेट के sainik school में एडमिशन लेना चाहता है तो उसे उस दूसरे स्टेट में मौजूद अदर स्टेट्स के जितने भी कैंडिडेट उस स्कूल में जाना चाहते हैं उनके बीच में ज़्यादा मार्क्स लाने होंगे, वहाँ की जो अपनी अदर स्टेट्स की कट ऑफ बनेगी उसको क्लियर करना होगा। तो इस तरीके से कट ऑफ का निर्धारण होता है। अब किसी भी आ, जैसे एक्स स्कूल में मैंने बोला कि ten seats are reserve for the unreserved category, या कहते हैं जनरल के लिए दस सीट्स हैं मान लीजिए वहाँ पर, तो इस एक्स स्कूल में कितने लोगों ने <laughs> अप्लाई किया और उनके कितने मार्क्स आए, इससे निर्धारित होता है कट ऑफ। जितने लोगों ने अप्लाई किया वो डिपेंड करता है कि कितने बच्चों ने एग्जाम दिया। तो जो आगे की कहानी हमारी रहती है वो रहती है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कितने थे जिन्होंने एग्जाम दिया।
और नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी। तो जैसे दो ढाई हज़ार के करीब वैकेंसीज होती हैं, मान लीजिए सिक्स क्लास की मैं बात कर रहा हूँ, और एग्ज़ाम देने वालों की संख्या 1.5 लाख या 2 लाख के आसपास होती है। ये पिछले बार के कुछ पैटर्न के हिसाब से हम कह रहे हैं और इस बार भी कुछ कमोबेश इसी तरीके का हिसाब है। तो हर एक सीट के लिए बहुत सारे लोग फाइट कर रहे होते हैं, ये मैं आपको समझाना चाहता था। तो based on these all information, these prior information, अब मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि कट ऑफ कितनी जाएगी। कट ऑफ के लिए सबसे पहले क्लास वाइज देखना पड़ेगा हमने। SAINIK SCHOOL class six 2024 cut off, और इस कट ऑफ में आप कैटेगरी वाइज, जैसे कि आपको पता है आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो, प्लस आपको बॉयज़ हैं तो उनकी अलग, गर्ल्स हैं तो उनकी अलग, बॉय और गर्ल, और अदर स्टेट वाली भी बात है यहाँ पर, तो अदर स्टेट के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो वो भी होती है। तो गर्ल्स यहाँ पर हम कह रहे हैं होम स्टेट, बॉयज़ हम यहाँ पर कह रहे हैं होम स्टेट के लिए जो अप्लाई कर रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए एक और चीज़ ये होती है कि हर एक SAINIK SCHOOL, जैसे कुछ SAINIK SCHOOL हैं जो बहुत सारे लोग वहाँ एडमिशन लेना चाहते हैं क्योंकि उनका काफ़ी नाम है, ठीक है, तो उस नाम के लिहाज से भी आपकी डिमांड ज़्यादा रहती है एडमिशन की उन स्कूलों में। तो कुछ स्कूल हैं जिनकी कट ऑफ ऑलरेडी हाई जाती है, ये हम सब जानते हैं, और कुछ स्कूल हैं जिनकी उनसे मॉडरेट रहती है, और कुछ ऐसे स्कूल हैं जो अपनी लोकेशन की वजह से या डिफरेंट फैक्टर्स की वजह से, जैसे कोई भी नॉर्थ ईस्ट के स्कूल में ज़्यादातर नॉर्थ का बच्चा जाने के बारे में नहीं सोचता है, तो उस लिहाज से हम कहें कि वहाँ पर अप्लाई करने वालों की संख्या कम होती है, तो वहाँ कंपेरेटिवली कट ऑफ कम जाती है। ये मैं आपसे कहना चाह रहा था। ओके, तो जनरल, डिफेंस, ओबीसी और इसके बाद एससी एंड एसटी, इस लिहाज से कट ऑफ आगे बढ़ती है। ठीक है, तो क्लास सिक्स के लिए करें तो एससी एंड एसटी की अलग अलग कट ऑफ। तो कितने कितने मार्क्स हम इसमें एक्सपेक्ट करते हैं। देखो सिक्स क्लास का जो पेपर था उस लिहाज से इस बार आपको लगता ही होगा जितने बच्चों ने एग्जाम दिया था कि पेपर कंपैरेटिवली थोड़ा ईजी था। जब भी पेपर थोड़ा इजी आता है तो इसका मतलब यह है कि कट ऑफ हाई जाने वाली है, क्योंकि सभी के लिए वो पेपर इजी है और वो बच्चे जिन्होंने ठीक से पढ़ाई की है वो ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाएंगे, और वो बच्चे जिन्होंने एवरेज पढ़ाई की थी उनके मार्क्स भी अब कंपैरेटिवली ज़्यादा आएंगे, और वो बच्चे जिन्होंने कम पढ़ाई की थी वो भी बेहतर प्रदर्शन करेंगे क्योंकि पेपर ईजी आया था।
तो सभी के लिए जो इजी पेपर है उसमें सभी बच्चे अपनी क्षमता से ज़्यादा स्कोर करेंगे। जब सभी बच्चे ज़्यादा स्कोर करेंगे तो फिर कट ऑफ भी ज़्यादा ही चली जाएगी। तो चलो बात करते हैं जनरल कैटेगरी के लिए और बॉयज़ की कट ऑफ कितनी जाएगी क्लास सिक्स sainik school के लिए। तो हमारे अनुमान से out of 300 you need to get at least 250 marks. और ये मैं कह रहा हूँ कि जिन सैनिक स्कूल्स में कट ऑफ बहुत हाई जाती है वहाँ भी आप एडमिशन ले सकते हैं, और जिन sainik school में कट ऑफ कम जाती है वहाँ भी आप एडमिशन ले सकते हैं अगर आप इस रेंज में स्कोर कर रहे हैं तो। मतलब अगर आप 250 से प्लस 255 या 245 की रेंज में अपने जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं वो क्लास सिक्स में अपने स्कोर को देख रहे हैं, अगर आपने पेपर मिलाया है तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि आपको होम स्टेट में मिल जाएगा एडमिशन। ओके, इसी तरीके से डिफेंस वालों के लिए भी जो कट ऑफ का क्राइटेरिया है उसमें कोई ज़्यादा बदलाव होता नहीं है, क्योंकि डिफेंस वाले अगर कम मात्रा में हैं तो उनकी नंबर ऑफ सीट्स भी कम होती हैं। ठीक है, तो वहाँ पर भी मैं 250 प्लस माइनस 5 इसी कैटेगरी में रखूँगा। जहाँ तक बात है ओबीसी में तो वहाँ पर 245 प्लस माइनस 5 का मार्जिन मैं लेके चल रहा हूँ, या तो 240 या 250 के बीच में आपकी रहेगी, बट 245 स्कोर करने वाले आगे बढ़ के देख सकते हैं, वो अपनी जो सिलेक्शन है उसकी तरफ उम्मीद कर सकते हैं। ठीक है, शेड्यूल कास्ट या एससी वालों में 230 प्लस माइनस 5 का मार्जिन हम देखने देख के चलेंगे। और एसटी में जो एस्टिमेट है हमारा हमारा मानना है कि 220 की रेंज में अगर आप हैं या उससे प्लस माइनस 5 में हैं तो आप उम्मीद कर सकते हैं for home state and boys अगर मैं कहूँ वो हैं तो अपने ही स्टेट में sainik school में इस तरीके से आप अगर इस कैटेगरी में आते हैं, इतने स्कोर आपने किया है तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि आपको एडमिशन मिलेगा। For girls for home category again इनकी भी मैं 250 प्लस माइनस की रेंज ही मानता हूँ, और डिफेंस वाले में भी 250 प्लस माइनस की ही रेंज में मैं इनको रखूँगा। तो गर्ल्स के लिए भी उतना ही कॉम्पिटिशन रहता है बेटा। यहाँ तक बात आती है ओबीसी में तो 235 प्लस माइनस 5 ये गर्ल्स की मैं कट ऑफ कह रहा हूँ। तो अगर ओबीसी में गर्ल्स कैंडिडेट हैं और अपने होम स्टेट में sainik school में एडमिशन चाहती हैं तो 235 अगर उनके मार्क्स स्कोर कर रही हैं तो वो उम्मीद कर सकती हैं, या उससे ज़्यादा या उससे पाँच कम भी हैं तो तब भी उनकी उम्मीद बरकरार रहनी चाहिए। 225 के आसपास मैंने एस्टिमेट लगाया है फॉर एससी एंड 215 के आसपास मैंने एस्टिमेट लगाया है प्लस माइनस फाइव फॉर एसटी। अब आप कहेंगे इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन तो नहीं थी लेकिन मेरिट तो बनेगी ही इनकी भी, ठीक है। तो मेरिट अलग चीज़ है, मिनिमम क्वालिफिकेशन अलग चीज़ है। ये तो बात रही बॉयज़ एंड गर्ल्स के होम स्टेट के लिहाज से और कैटेगरी वाइज जो हम कट ऑफ का प्रेडिक्शन कर रहे हैं। अगर मैं अदर स्टेट में कहूँ तो वहाँ कट ऑफ बेटा ज़्यादा जाती है। अदर स्टेट में मैं उन स्कूलों की बात कर रहा हूँ जहाँ पर बहुत फाइट होती है फॉर एडमिशन और उसमें ज़्यादातर बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं।
अब उन स्कूलों के नाम मैं नहीं लूँगा, लेकिन मान लीजिए ऐसे कोई स्कूल हैं और आप उन स्कूलों में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो वहाँ आपको ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने होंगे, तब आप टिक पाएंगे उन अदर बाकी सारे अदर एक स्टेट है, मान लीजिए उत्तराखंड है और यहाँ घोड़ाखाल स्कूल है, तो इसमें जो होम स्टेट वाले हैं वो उत्तराखंड के ही बच्चे हैं, उनके लिए कुछ खास सीट्स होंगी और उनकी कट ऑफ एक खास लिहाज से बनेगी। लेकिन घोड़ाखाल स्कूल में उत्तराखंड से बाहर के जो बच्चे अप्लाई करते हैं, whether they are from Uttar Pradesh, from Rajasthan, from Maharashtra, from Telangana, किसी भी स्टेट से हों, वो सारे स्टेटों के बच्चे जो उत्तराखंड के घोड़ाखाल स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं उन सब के मार्क्स देखे जाएंगे और उनकी एक कट ऑफ बनेगी। और जब ज़्यादा बच्चे हैं किसी स्कूल के लिए एडमिशन के लिए फाइट करने वाले, तो आपको अपने मार्क्स ज़्यादा ही चाहिए होंगे क्योंकि वहाँ पर कंपटीशन ज़्यादा है। तो इस लिहाज से 260 plus minus five for other state मान के चलते हैं। जहाँ कम जाती है कट ऑफ, हो सकता है वहाँ 250 ही हो जाए, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ हाईएस्ट लेवल को ध्यान में रखते हुए। ओके, सो 260 plus minus five, 260 plus minus five for unreserved and defence categories आप कह सकते हैं, जनरल और डिफेंस कैटेगरी के लिए। जहाँ तक बात आती है ओबीसीज के लिए, तो उसमें 255 का मैं यहाँ पर एक नंबर आपको दे रहा हूँ, और उसके बाद 240 प्लस माइनस फाइव आप मान के चलिए फॉर एससी एंड 230 प्लस माइनस फाइव आप मान करके चलिए फॉर एसटी। ये एक हमारा एस्टिमेट है कि क्लास सिक्स्थ में आपको अपनी कैटेगरी और अपनी चॉइस के हिसाब से इतने मार्क्स सिक्योर करने चाहिए, तब जाकर के आप उम्मीद कर सकते हैं कि आप sainik school में एडमिशन इजीली ले पाएंगे। हालांकि एक डिस्क्लेमर मैं यहाँ पे देना चाहूँगा कि ये जो मार्क्स मैंने आपको बताया है, it is our estimation based on the exam, based on the number of candidates, based on the number of vacancies. जैसा एग्जाम का पैटर्न आया था, बच्चों ने जो आंसर दिए हैं, जो हमें रिस्पांस मिले हैं और कितनी वैकेंसीज हैं कितने sainik school में, उन सबको ध्यान में रखते हुए एक एस्टिमेट हमने लगाया। It is not final, तो आप इसको एक अनुमान समझिएगा, आपके लिए एक गाइडिंग लाइट सी है, अदरवाइज इसके आगे पीछे उलट फेर भी हो सकता है। ओके, तो this is all about class six cut off. I think आप लोगों को ये समझ में आ चुकी होगी। Now we are we will discuss about class ninth cut off. और नाइन्थ के लिए चलिए धीरे धीरे कुछ पोर्शंस हैं इसमें, उनको इरेज करते हैं और यहाँ पर सिक्स के बजाय आप नाइन्थ की बात करेंगे और ये सारे नंबर भी चेंज हो जाएंगे, प्लस माइनस फाइव का मार्जिन सब में रखा जाएगा। अब आ जाइए क्लास नाइन्थ में। क्लास नाइन्थ का पेपर कैसा आया है। एक और ख़ास बात मैं आपको बता दूं, हमने जिन चीज़ों पर गौर किया है आपको कट ऑफ बताने से पहले, वो है प्रीवियस ईयर की कट ऑफ क्या रही है, अलग अलग स्कूलों की हाईएस्ट किसकी रही, कम किसकी रही, उन सब चीज़ों को भी हमने डेटा को प्रॉपरली एनालाइज करके आपके सामने इन सब ये जो इन्फॉर्मेशन है ये शेयर कर रहे हैं। तो आप इसे रिलायबल भी मान सकते हैं क्योंकि ये फैक्चुअल है, डेटा बेस्ड है और कहीं ना कहीं इसमें जितने भी फैक्टर्स को इन्वॉल्व करना चाहिए स्टैटिस्टिकली वो हमने इन्वॉल्व किए हैं।
तो now let's come to the class ninth cut off. देखते हैं नौवीं कक्षा के बच्चों के लिए कितनी कट ऑफ रहेगी। तो again for general category I think ये तो बेटा आउट ऑफ 400 है, पिछला वाला आउट ऑफ 300 था, आपको एग्जाम पैटर्न भी मैंने बताया था, तो यहाँ कोई बदलाव नहीं कर रहा हूँ मैं। 350 इधर रहेगी, 350 इधर रहेगी, 340 के आसपास ओबीसी, उसमें आप प्लस माइनस फाइव का मार्जिन लेके चलें, 330 और SC and 315 for ST boys for home state. ये मेरा प्रिडिक्शन है कट ऑफ का। जहाँ तक बात आती है गर्ल्स की, तो इसमें आप 330 के आसपास नाइन्थ क्लास में गर्ल्स का देख सकते हैं। बेस्ड ऑन देखिए नंबर ऑफ वैकेंसीज और इन सब चीज़ों को मैंने ध्यान में रखा है। 330 यहीं पर ये भी रहेगा। 325 plus minus five for OBC and 320 plus minus five for schedule caste and 300 plus minus five या 300 प्लस एटलीस्ट आपको चाहिए for ST students who are girls and they are aspiring for home state Sainik school. ये बात थी होम स्टेट की। अब बात करता हूँ अदर स्टेट्स में क्या रहनी चाहिए कट ऑफ। तो 365 प्लस मैं मानता हूँ फॉर बॉयज़ या सॉरी जनरल कैटेगरीज, 360 प्लस माइनस फाइव मैं मानता हूँ डिफेंस के ले को लेकर के, 350 के आसपास मैंने इमेजिन किया है कि एस ओ बी सीज की रहेगी, 345 रहेगी, सॉरी थोड़ा सा इसको लिखने में, 345 के आसपास रहेगी एससी में अदर स्टेट्स में, और 330 के आसपास रहेगी एसटी में। तो ये मेरी प्रिडिक्शन है। और देखिए इसमें आपको अदर स्टेट में हमेशा ज़्यादा ही देखने को मिलेंगी। पेपर का पैटर्न देखिए, पेपर, पेपर अगर कंपैरेटिवली इजी आया है, जो कि इस बार आया ही है पिछले बार की अपेक्षा, तो ज़रूर कट ऑफ भी लास्ट टाइम से थोड़ी आगे जाएंगी, हायर जाएंगी। और ये मैंने एक moderate level of cut off आपको बताई है, इतने में अगर आप हैं तो आप उम्मीद कर सकते हैं, अगर इससे ज़्यादा में आप हैं तो बेशक आपका हो ही जाएगा। ठीक है, तो इसमें अब कट ऑफ का ये प्रिडिक्शन है। उम्मीद करता हूँ आप में से ज़्यादातर बच्चे इन सब कैटेगरीज के अनुसार अपने अपने पेपर को मिलाएंगे और मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे अपने आप को एक सेफ जोन में, जो कि इस कट ऑफ के हिसाब से एक जोन हमने आपके लिए बना दिया है, उस सेफ जोन में पाएंगे। क्या रही आपका स्कोर, ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा और उम्मीद करता हूँ आपको हमारे प्रिडिक्शन पसंद आएगा। देखते हैं आखिरकार कट ऑफ क्या जाती है। और इसी के साथ ऑन दैट नोट आप सभी बच्चों को मेरी तरफ से all the best. If you have any queries then please do contact us on these numbers. और फिर मिलेंगे एक नए सेशन में आपसे एक नए टॉपिक की चर्चा करते हुए। तब तक के लिए अगर आपकी कुछ क्वेरीज हों तो कमेंट सेक्शन पे भी बताइए, उसमें भी हम वीडियो बनाएंगे। और all the best to all of you, take care and bye bye.